गाँव की संकरी गली में दौड़ लगाते हुए चंदा ऊँची आवाज़ में चिल्लाई, ए भागवंती, बाहर आ, कुएँ पर गन्ना खाने चलते हैं। लगता था कि भागवंती उसकी प्रतीक्षा ही कर रही थी। वो बाहर आई और दोनों गले में हाथ डालकर नाचते कूदते कुएँ के पास पहुँच गईं। हल्ले गुल्ले के कारण मचान से उतरकर उनकी सहेली तारा नीचे आ गई और तीनों ऐसे लिपट गईं मानो कोई त्रिमूर्ति हो। खूब बातें की, खूब झूले, भर पेट गन्ने चूसे। चलते समय तारा ने चंदा को दो गन्ने और भागवंती को एक गन्ना दिया। भागवंती को तारा का ये व्यवहार समझ में नहीं आया और उसने पूछ ही लिया, चंदा को तो दो गन्ने दिए और मुझे एक ही क्यों? तारा ने उत्तर दिया, चंदा के पिता के पास तो कुएँ वाला खेत है और तेरे पिता के पास कुएँ वाला खेत है ही नहीं। उसके कुएँ पर तो मैं जाकर गन्ना खा सकती हूँ। तेरे पिता के पास बहुत ज़मीन तो है, लेकिन कुआँ नहीं है। तू मुझे गन्ने नहीं खिला सकती। उदास मन से रोते हुए भगवंती घर पहुँची। उसके स्वाभिमान को ठेस जो लगी थी। उसने पिताजी को सब बात बताई और जिद की कि कल ही कुएँ वाला खेत खरीदें। रोती हुई बेटी के आंसुओं से पिता का वात्सल्य पिघल गया और उन्होंने तुरंत कुएँ वाला खेत खरीदने का वादा किया। तब जाकर बेटी के आँसू खुशी के आंसुओं में बदल गए। दूसरे दिन पिता ने बहुत भागदौड़ की, पर कोई कुएँ वाला खेत नहीं मिला। आखिर में उन्होंने तारा के पिता से ही खेत खरीदने की बात की। तारा का पिता कर्ज में डूबा हुआ था और खुद कुएँ वाला खेत बेचने की फिराक में था। उसके तो मानो भाग्य खुल गए। उसी दिन नगद भुगतान हुआ और भागवंती के पिता ने कुएँ वाला खेत खरीद लिया और उसका कब्जा भी ले लिया। भागवंती के तो मन की मुराद पूरी हो गई और कुएँ पर आने वाले प्रत्येक व्यक्ति को वो दो गन्ने देना नहीं भूलती थी। कन्या भ्रूण हत्या के इस युग में कोई आसपास की घटित सत्य कहानी पर सहसा विश्वास नहीं करेगा। आज भी जब कोई उस कुएँ की पाल के पास खड़े होकर कुएँ में झांकता है तो पानी की सतह पर कभी-कभी एक बालिका का अस्पष्ट चेहरा मुस्कुराते हुए दिखाई दे जाता है।